हाँ भाई, आ गई परीक्षा की घड़ी। थोड़ा से नर्वस हो रहे हैं ना, बट नर्वस नहीं होना है। देखिए, एग्ज़ाम आ चुका है और सबको होता है एग्ज़ाम के समय थोड़ा सा नर्वस। आप लोगों को लग रहा होगा कि मैंने कुछ नहीं पढ़ा है या बहुत कुछ ऐसे जो हैं ख़याल पकते रहते हैं। तो इन सबको दूर रखकर कुछ इंपॉर्टेंट दिशा निर्देश में जो बता रहा हूँ, इनको आप ध्यान रखें, क्योंकि इतने लंबे से आप लोग पढ़ाई कर कर आए हो तो एक छोटी सी भी गलती आपको बड़ी मुसीबत में डाल सकती है। तो आपको एक छोटी सी भी गलती नहीं करनी है। एग्ज़ाम है तो पूरे जोश से जाइए एग्ज़ाम देने और अच्छे से एग्ज़ाम देकर आइए। हमारी शुभकामनाएँ हैं कि आप अपनी मंजिल पर पहुँचें और आप अपनी मंजिल को पा भी लें, ठीक है। तो भाई देखिए क्या करना है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपको पता ही रखने हैं एग्ज़ाम में। इसमें से बहुत सी ऐसी बातें होंगी जो आपको पता होंगी, लेकिन फिर भी हम एक टीचर हैं और हमारा एक कर्तव्य बनता है कि हम आपको हर एक पहलू से अवगत कराएँ। तो सभी पॉइंट यहाँ पर इंपॉर्टेंट हैं जो जो मैं बता रहा हूँ, इन सबको आप फॉलो करेंगे एग्ज़ाम के समय तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। देखिए, जैसे आप सबको पता है कि आ, कोरोना महामारी के चलते बहुत सारी ट्रेनें, बसें जो उस प्रकार से उस वे में नहीं चल रही हैं, तो भाई एग्ज़ाम सेंटर तक पहुंचने में आपको थोड़ी सी जो परेशानी हो सकती है। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है उचित समय लेकर निकलें, हो सके तो सेंटर पे पहले ही पहुँचें, लेट होने के प्रयास में मत रहें। और हो सकता है कि सब जगह पर आपको किराए किराए की जो वैल्यू है वो थोड़ी बड़ी हुई मिले, तो थोड़ी सी मनी को भी आप अरेंज करके सही से जाइए, क्योंकि बहुत कुछ बदला हुआ है शहर में जो आपको प्रॉब्लम दे सकता है, ठीक है। तो थोड़ा सी मैनेजमेंट करके जाएंगे अपने टाइम का भी, अपनी मनी का भी, और एक अच्छे स्वस्थ मन के साथ आप जाएंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। पिछली कुछ परीक्षाओं में बहुत सारे हादसे हुए हैं, बच्चे बहुत गलत तरीके से गए हैं, या तो वो गाड़ी से लद के गए हैं एक साथ दस दस बीस बीस, या फिर ट्रेन में बुरी तरह से लद के गए हैं। तो ऐसा आप लोग को कुछ नहीं करना है, ज़्यादा से ज़्यादा समय लेकर आप लोग अपने सेंटर तक पहुँचें, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, क्योंकि एक एग्ज़ाम देने जा रहे हैं आप लोग, तो मैं चाहता हूँ कि आप बिल्कुल स्वस्थ और बिल्कुल अच्छे से अपने सेंटर तक पहुँचें। तो देखिए, कुछ इंपॉर्टेंट बात है जो आपको पता ही होनी चाहिए। सबसे पहले पॉइंट है ये कि आपको मास्क एवं सैनिटाइज़र लेकर जाना है, ठीक है। इसमें बिल्कुल भी गलती नहीं करना है, आपको मास्क एवं सैनिटाइज़र लेकर ही जाना है। तो पूरी कोशिश करिए कि आप मास्क और सैनिटाइज़र सबसे पहले रखें। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, अगर आप मास्क और सैनिटाइज़र नहीं लेकर जाते हैं, सेंटर पर अगर सैनिटाइज़र और मास्क नहीं मिलता है, और फिर आपको दौड़ना भागना पड़ेगा, जो कि एक गलत है। आप अपना मास्क और सैनिटाइज़र साथ में लेकर जाएं, जो प्रेजेंट टाइम में सबसे इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरी बात है, दो फ़ोटो दो काले पेन अनिवार्य हैं। तो अपनी अगर आपके पास दो फ़ोटो है, ठीक है, उसको ले लें और दो काले पेन। मोस्टली आप याद रखिए कि ऑफलाइन एग्ज़ाम जो होते हैं उसमें आप काले पेन का ही यूज़ करें, जो कि सबसे बेस्ट माना जाता है। तो एक अच्छी निप का बॉल पेन ले लीजिए जो काफ़ी बेहतर चलता हो, तो काले पेन लेके जाइए, वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। फिर एडमिट कार्ड जो आपको लेकर जाना है उसकी दो कॉपी लेके साथ जाइए, ठीक है। एडमिट कार्ड की दो कॉपी साथ लेकर ही जाइएगा, क्योंकि वहाँ पर अक्सर एक कॉपी जमा हो जाती है, तो आप दो कॉपी लेकर जाइए। देखिए आपकी बायोमेट्रिक ज़रूर होगी, क्योंकि UP POLICE परीक्षा है तो यहाँ पर आपको बायोमेट्रिक देना ही पड़ेगा। तो पूरी कोशिश करिए कि बायोमेट्रिक से परहेज ना करें। अगर आपकी बायोमेट्रिक कहीं नहीं हो रही हो तो आप उसे ज़रूर दीजिए, क्योंकि बायोमेट्रिक के बिना आप इस एग्ज़ाम में आगे नहीं बढ़ पाएंगे, ठीक है। तो बायोमेट्रिक ज़रूर होगी, तो उसको आप अच्छे से ध्यान दीजिएगा। दो एडमिट कार्ड जो है दो प्रति के साथ लेके जाना है, यानी दो फोटो कॉपी करा के लेके जाइए इसका, ठीक है। आधार कार्ड है, वोटर आईडी है, या फिर आपके पास जो भी मूल पहचान पत्र हैं जो कि एडमिट कार्ड में दिए हैं, और उनमें से आपके पास कुछ भी है तो आप उसे ले जा सकते हैं, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट करके बताइएगा, उसके भी मैं आपको जवाब दूंगा, ठीक है। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है ये जो आपका ये वाला पॉइंट है, रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर भरने में कोई भी गलती मान्य नहीं होगी। तो भाई पूरे होशो हवास में अक्सर लोग कमेंट करते हैं कि सर हमारे रोल नंबर गलत हो गए या फिर हमने गोला भरने में गलती कर दी है, तो ऐसा नहीं करना है। याद रखिए अगर आपने रोल नंबर गलत भरा है या फिर रजिस्ट्रेशन नंबर आपने गलत भरा है तो आपकी पूरी मेहनत बेकार हो जाएगी। तो इनको भरने में आपको बिल्कुल गलती नहीं करनी है। किसी भी प्रकार की ब्लेड, वाइटनर या अन्य कोई ऐसी चीज़ यूज़ ना करें कॉपी पर जो आपको आपकी कॉपी को गलत साबित करे, ठीक है। तो इनको आपको बिल्कुल भरने में गलती नहीं करनी है और ये एक सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्ट माना जाता है ओ एम आर सीट का, ठीक है। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। फिर से मैं बोलूँगा, रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन भरने में बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है। ब्लेड और आपका वाइटनर का प्रयोग आपको किसी भी तरह से नहीं करना है, ठीक है। अगर आप ये गलती करते हैं तो आपको आगे पछताना पड़ सकता है, तो आप ऐसी गलती नहीं करें, ठीक है। सबसे उचित विकल्प का चयन करें। तो भाई सबसे मैंने आपसे हमेशा बताया कि विकल्प में कभी-कभी ऐसे क्वेश्चन होते हैं जहां आपको एक से अधिक विकल्प जो है सही लगते हैं, लेकिन उनमें से सबसे जो उपयुक्त विकल्प होगा वही करें। और सबसे इम्पॉर्टेंट होता है कि पेपर को भली भांति पढ़ें, तो हर क्वेश्चन को पहले अच्छे से पढ़ें और फिर उसका आंसर करें, जिससे क्या होगा कि आपके स्कोर आप अच्छे होंगे और आपकी गलतियां भी क्या होंगी, कम हो जाएंगी, ठीक है। फिर क्या है, गोले भरते समय विशेष सावधानी रखें। होता क्या है, बहुत सारे स्टूडेंट क्या करते हैं, वो पेपर पे जो है जिन जो जितने क्वेश्चन वो कर लिए होते हैं उस पर टिक कर लेते हैं और फिर इकट्ठा वो क्या करते हैं, गोला भरना शुरू कर देते हैं। ऐसे में कभी-कभी क्या होता है कि हमने दो की जगह तीन, तीन की जगह चार, चार की जगह छः, इस तरह से गोले भर जाते हैं। तो आपके कई क्वेश्चन इस तरह से गलत हो जाते हैं। तो पूरी कोशिश करिए कि गोले भरते समय आपको विशेष सावधानी बरतनी है, इसमें आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगाना है। समय से पहले पहुंचने का प्रयास करें। जैसे मैंने आपको बताया कि कोरोना महामारी के चलते आपको बहुत सारे शहर में डिस्टर्बिंग देखने को मिलेगी, तो पूरी कोशिश करिए कि समय से पहले पहुँचें, जो आपको काफ़ी हेल्प करेगा बाद में और एग्ज़ाम में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। विशेष जो सूचना है आपकी, कानपुर, लखनऊ, आगरा और ग्रेटर नोएडा में परीक्षा देने वाले जो स्टूडेंट हैं, ये थोड़ा सी ज़्यादा ध्यान दें। कानपुर में मेट्रो का काम चल रहा है, लखनऊ बहुत ही घना शहर है और यहाँ पर आपको कॉलेजेस ढूंढने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है, ये चीज़ आपको याद रखना है। आगरा और ग्रेटर नोएडा का भी यही काम है, क्योंकि ग्रेटर नोएडा काफ़ी लॉन्ग डिस्टेंस में फैला हुआ है, जैसे जहाँ पर सेंटर ढूंढने में थोड़ी समस्या होती है, और आगरा में भी यही प्रॉब्लम है। तो अगर आपके इन चार शहरों में एग्ज़ाम है, खासकर आप याद रखिए अगर कानपुर और लखनऊ में आपका एग्ज़ाम है तो आप लोग बहुत जल्दी समय से पहले पहुंचिए, क्योंकि आपको इन दोनों शहरों में प्रॉब्लम हो सकती है सेंटर ढूंढने में। क्यों? क्योंकि देखिए लखनऊ में तो काफ़ी ब्रिज हैं और काफ़ी स्कूल काफ़ी दूर दूर होते हैं, जो आपको ढूंढने में समस्या होती है, और साथ ही साथ ये एक ही नाम के कई स्कूल हैं लखनऊ के अंदर, तो काफ़ी बच्चे हमेशा इसका प्रॉब्लम का सॉल्व, उनको प्रॉब्लम का जो है सामना करना पड़ता है। तो आप इन दोनों शहरों में अगर आप जा रहे हैं, और कानपुर में इस समय मेट्रो का काम चल रहा है तो काफ़ी रस है, आपको टाइम लग सकता है। तो पूरी कोशिश करिए कि अगर इन चार शहरों में आप पेपर देने जा रहे हैं तो आप समय से पहले पहुंचने का प्रयास करें और अपने सेंटर पे पहुंचने का प्रयास करें। तो ये सारे दिशा निर्देश को आप फॉलो करेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है एग्ज़ाम में। इसके बाद भी अगर आपको कुछ लगता है कि कुछ प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं अभी ऑनलाइन रहूँगा और मैं आपके इन सभी क्वेश्चंस का जवाब दूंगा। तो भाई पुलिस परीक्षा देने वाले सभी अभ्यर्थियों को शुभकामनाएं, gk world के सभी स्टूडेंट को शुभकामनाएं। और जहां से भी आप हैं, अगर हमारे स्टूडेंट नहीं भी रहे हैं फिर भी आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आप सबको शुभकामनाएं। बहुत अच्छे से पेपर दीजिए और एक अपनी सीट पक्की करिए, क्योंकि इतनी लंबी तैयारी कर कर आए हैं तो आप किसी प्रकार की कोई गलती आप लोग मत करिएगा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आएगी क्या, और आए तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर। और फिर से मैं बोलूँगा आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं, अच्छे से एग्ज़ाम दीजिए और एक मेरी हेल्प भी करते जाइए। अगर आपने दा शायरी बाबा चैनल हमारा सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि वो भी हमारा ही चैनल है। लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहाँ से उसे देख सकते हैं। ओके, तो आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं।